हेलो दोस्तों तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हमने जो अलग अलग एयर ड्रॉप किए और जितने भी एयर ड्रॉप किए उन सभी की जो हमें एनएफटी रिसीव हुई है, उन एनएफटीज को TRUST WALLET के अंदर कैसे ट्रांसफ़र करें, साथ ही में उन एनएफटीज को कैसे बेचे। वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, बट इस वीडियो के अंदर मैंने सब कुछ एकदम डिटेल में बताया, इस लैंग्वेज में बताया कि एक बिगिनर, एक नया यूजर भी इसको समझे। तो वीडियो को पूरा देखिए। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने इस वीडियो के रिलेटेड, मतलब जो मैंने इसके अंदर बताया, बिना वीडियो पूरा देखे नीचे कमेंट किया तो मैं उसका रिप्लाई नहीं दूंगा। आपने वीडियो देखना है और वीडियो देखकर जो वीडियो में मैंने नहीं कुछ बताया, अगर उसके रिगार्डिंग आपने कमेंट किया तो मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ब्रेव ब्राउजर डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि उस ब्राउजर के अंदर हमें कोई भी एरर नहीं आता। इस एनएफटी को बेचते समय हमें TRUST WALLET के अंदर इनवैलिड सीजन बताता है, लेकिन ब्रेव ब्राउजर के ऊपर जब मैंने एनएफटी सेल किया तो मुझे कोई भी वहां पर परेशानी नहीं हुई। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ पर सोचा कि मेरे यूजर्स को यहाँ पर ब्रेव ब्राउजर डाउनलोड करना होगा। ब्रेव ब्राउजर आपको TRUST WALLET के ऊपर मिलेगा दोस्तों। और अब आपको क्या करना है, इसको ओपन करना है और इसके सर्च इंजन में जाकर आपको सर्च करना है ओपन सी एनएफटी। ऊपर आप देख सकते हो, वही आपको सर्च करना है। और सर्च करोगे तो आपको सबसे ऊपर जो आएगा open sea the largest NFT market place, उसके ऊपर आपको टैप करना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर जो थ्री लाइंस दिख रही है आपको सर्च के बाजू में, सर्च का जो आइकॉन है उसके बाजू में जो थ्री लाइंस है उसके ऊपर आपको टैप करना है। और सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका वॉलेट कनेक्ट कर लेना है। तो आपको कनेक्ट वॉलेट कनेक्ट का जो ऑप्शन है उसके ऊपर आपको टैप करना है और यहाँ से आपको कनेक्ट के ऊपर टैप करके आपका आपको TRUST WALLET यहाँ पर कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे वॉलेट कनेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पर अलग अलग सारी एनएफटीज होगी। अब आपको आगे क्या करना है, फिर से एक बार थ्री लाइंस के ऊपर टैप करना है। तो यहाँ पर मैं थ्री लाइंस के ऊपर टैप करता हूँ और जैसे मैं थ्री लाइंस के ऊपर टैप करूंगा मेरे सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है उसके ऊपर टैप करना है, फिर उसके अंदर प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा, आपको प्रोफाइल के ऊपर टैप करना है और प्रोफाइल के ऊपर टैप करके यहाँ पर देखिए आप कलेक्ट आ रहा है, यानी कि हमने अलग अलग जो एनएफटीज कलेक्ट की थी वो टोटल पांच एनएफटीज हमने यहाँ पर कलेक्ट की थी जो मैंने हाल ही में एयर ड्रॉप दिए थे। तो दोस्तों अब इसको आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आपको आपकी जितनी भी एनएफटीज दी वो सब दिखने लगेगी। और दोस्तों अगर आपकी एनएफटीज नहीं दिख रही तो आपके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी एनएफटीज आपने एयर ड्रॉप किया है, आपके वॉलेट में एनएफटीज है, आपको पता है, आपको मिली है, बट आपको यहाँ पर नहीं शो हो रही, तो उसके लिए एक, एक और नई ट्रिक है दोस्तों। वो ट्रिक मैं इस वीडियो के अंदर नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। इसलिए अगर आपको एनएफटीज मिला है लेकिन आपके प्रोफाइल के ऊपर शो नहीं हो रहा तो आप मुझे नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर भी वीडियो लाऊंगा आने वाले तीन से चार दिनों के अंदर एंड वो भी आपको समझाऊंगा। तो ये देखिए यहाँ पर अलग अलग जो भी हमने एयर ड्रॉप किए थे सारी एनएफटीज यहाँ पर आपको दिख रही है।
और ये जितनी भी एनएफटीज है दोस्तों, ये सभी आपके वॉलेट में है या आपकी एनएफटीज है और इसे आप आराम से यहाँ पर सेल कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लेटेस्ट एनएफटी की, जो ये एनएफटी है ब्लॉक अवतार। तो इस एनएफटी को हमने ये कल ही या परसों ही हमें मिली थी, तो इसको हमें कैसे बेचना है तो चलिए मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताता हूँ। तो आपको क्या करना है, इस ब्लॉक अवतार के ऊपर डबल टैप करना है और जैसे आप इसके ऊपर टैप करोगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। बस आपको इसे अच्छे से लोड होने देना है और ये एक बार लोड हो जाए तो आपके सामने इस तरह से सारी चीजें आ जाएंगी। आप उसकी प्राइस हिस्ट्री देख सकते हो, इसके ऑफर्स देख सकते हो। कई बार क्या होता है, हमारी प्रोफाइल में एनएफटीज कोई देखता है और खुद ही ऑफर दे देता है कि ये मुझे चाहिए इतने प्राइस में उतने प्राइस में। तो हमें जरूर देखना चाहिए कि हमें ऑफर कोई मिला है क्या। फिर उसके बाद में यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो सबसे आपको किस तरह से ये एनएफटी मिला है एयर ड्रॉप के जरिए, इसका लिस्टिंग प्राइस क्या है, व्यू कलेक्शन, सिमिलर एनएफटीज कितने में बिक रही है। तो सिमिलर एनएफटी जितने प्राइस के ऊपर लिस्ट हो चुकी है आप मार्केट में देख सकते हो। तो ये एनएफटी हमें कितने रुपए में बेचनी चाहिए, तो देखिए दोस्तों ऑन एन एवरेज ना ये एनएफटी फिलहाल छह डॉलर तक बिक रही है। तो आपको अगर ये एनएफटी जल्दी बेचनी है ना तो आप यहाँ पर प्राइस जो रख सकते हो वो अराउंड पांच डॉलर से दस डॉलर रखिए, जैसे कि आपकी एनएफटी जल्दी बिके। क्योंकि अभी देखिए जितने भी फ्री की एनएफटीज है ना वो सब लोग यहाँ पर आप एनएफटीज बेचने को लगे हुए हैं, इसलिए मार्केट में इसकी वैल्यू अच्छी आएगी नहीं। हाँ, एक बार वो जो फ्री वाले बेच के निकल जाएंगे ना तब आपको असली प्रॉफिट होना शुरू होगा। क्योंकि फ्री वाले क्या है पता है क्या, कोई दस डॉलर दे रहा है तो बेच देंगे, कोई पांच डॉलर दे रहा है तो बेच देंगे, लेकिन जो इसके असली ओनर है, जो इसे असली में कलेक्ट करेंगे कुछ फायदे के लिए, वो इसे पांच डॉलर दस डॉलर में बेचेंगे नहीं। तो ऑटोमेटिकली इसका जो भाव बढ़ेगा वो सौ डॉलर, पचास डॉलर, अस्सी डॉलर इस तरह से होगा और आपको यहाँ पर एक हेवी प्रॉफिट होगा आप अगर इसे होल्ड करते हो तो। अगर आप इसे नहीं होल्ड करना चाहते, बेचना चाहते हो, तो चलिए मैं भी इस वीडियो के अंदर आपको बेचकर भी दिखाऊंगा। बेचने के लिए आपको जो सेल का ऑप्शन आ रहा है, सेल के ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है और सेल के ऑप्शन के ऊपर आप जैसे ही यहाँ पर टैप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ये लोडिंग लेगा और इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपको प्राइस वगैरह डाल के बस यहाँ पे लिस्टिंग करना है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ और साथ ही मैं समझा देता हूँ अलग अलग तरीकों से हम इसे कैसे सेल कर सकते हैं। तो ऊपर जो सबसे ऊपर दिख रहा है वो आपको दिख रहा है इथेरियम, कितने इथेरियम में आप इसे बेचना चाहते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने 0.05 लगाया है, जिसकी वैल्यू डॉलर्स में 161 डॉलर्स होती है। मैं दोस्तों इसे बेचना नहीं चाहता, बट अगर आप इसे अर्ली बेचना चाहते हो तो आप इसे छह डॉलर से लेके पंद्रह डॉलर तक की प्राइस लगाओ, ये आराम से बिक जाएगी। टाइम पीरियड ले सकती है पंद्रह दिन से लेके एक महीना। क्योंकि दोस्तों एनएफटी मार्केट प्लेस कैसे काम करता है, आपके पास कोई पुरानी गाड़ी हो और आप उसे बेचना चाहते हो तो आपको राइट क्लाइंट का वेट करना पड़ेगा। ये क्लाइंट आएगा और वो बाय करेगा। आपके पास कोई चीज़ है, आपके पास कोई सामान है, आप उसे बेचने के लिए निकाला है, लेकिन उसी टाइम पर वो बिकेगा नहीं क्योंकि उसको राइट बायर चाहिए। तो उस हिसाब से एनएफटी भी ये काम करती है। एनएफटी को आपको बस सेलिंग के लिए लिस्ट करना पड़ता है और राइट टाइम के ऊपर यहाँ पर एक ओनर आएगा जो इसे बाय करेगा। तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अभी ये सेवन डेज़ वन डेज़ में क्या कर रहा हूँ? तो दोस्तों ये क्या है, किस टाइम तक आप कितने दिन, एक महीना, दो महीने, कितने महीने आप इसे मार्केट प्लेस के ऊपर रखना चाहते हो कंटिन्यू। मतलब अगर एक दिन रखा तो एक दिन में बिकेगा तो बिकेगा, नहीं तो नहीं बिका तो ये अनलिस्ट होकर आपके वॉलेट में आ जाएगा। तो आप क्या कीजिए, इसे लॉन्ग टर्म के लिए मतलब तीन महीने छह महीने इस टाइम के लिए लगा दीजिए। एक महीने के अंदर बिक जाएगा दोस्तों। बस प्राइस मैंने जितनी कही उतनी लगाइए। इस एनएफटी के लिए पाँच डॉलर से लेके पंद्रह डॉलर के बीच में लगाइए, ये आराम से बिक जाएगी। अब दोस्तों सब कुछ समझने के बाद फाइनली कंप्लीट लिस्टिंग के ऊपर टैप कीजिए और आपके सामने इस तरह से आइकॉन आएगा। यहाँ पर आपको साइन का ऑप्शन जो आ रहा है उसके ऊपर आपको टैप करना है और उसके ऊपर जैसे आप टैप करोगे आपको इसे वॉलेट में ओपन करना है और आपको वॉलेट यहाँ पर कनेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर वॉलेट कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बैक आ जाना है अपने पुराने पेज के ऊपर। और यहाँ पर आप ये लोड ले रहे हैं तो आपको थोड़ा वेट करना है दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पर ये जैसे ही लोडिंग खत्म होगी दोस्तों, सीधा आपकी एनएफटी जो है मार्केट प्लेस के ऊपर लिस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो your NFT is listed. तो हमारी जो एनएफटी थी वो लिस्ट हो चुकी है। अब ये मार्केट के ऊपर बिकेगी, मार्केट प्लेस के ऊपर अलग अलग लोगों को शो होगी और जो भी इसके रिगार्डिंग उसको अच्छा लगा ये एनएफटी, उसको लगा ये पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए तो वो इसे बैक बाय कर लेगा। और यहाँ पर अगर आप चाहे तो कैंसिल लिस्टिंग जो लिखा है, कैंसिल लिस्टिंग के ऊपर भी आप टैप कर सकते हो और इस एनएफटी को कैंसिल भी कर सकते हो अगर आप इसे नहीं बेचना चाहते तो। कैंसिल करने के लिए भी सिंपल आपको कैंसिल के ऊपर टैप करना है, आपका जो कंफर्म है उसके ऊपर टैप करना है, फिर आपको फिर से एक बार सीन के ऊपर टैप करना है और साइन के ऊपर टैप करने के बाद आपका वॉलेट डिस्कनेक्ट करना है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए हम ओनरशिप डिस्कनेक्ट करते हैं और ये ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट होने के बाद अब हमारा जो एनएफटी है वो नहीं बिकेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए एंड इसी तरह का कंटेंट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। मेरा ये चैनल और दूसरा वाला चैनल दोनों के साथ जुड़े रहिए क्योंकि वहां पर एयर ड्रॉप डालूंगा और यहाँ पर इस तरह के वीडियोस डालूंगा। Thank you.